व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ अच्छे ही होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो हमारा लिंक लिस्ट टॉपिक चल रहा था उसका नेक्स्ट लेक्चर है ये हमारा, जिसके अंदर हम लोग समझेंगे INSERTING लिंक लिस्ट के अंदर कैसे परफॉर्म करते हैं, INSERTING होती क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोग अच्छे से देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं अच्छे से। देखिए इसके दो वीडियो होंगे, आज हम लोग पहला वीडियो देखेंगे, कल दूसरा वीडियो देखेंगे। दो वीडियो के अंदर हम INSERTING कवर करने के बाद एक, एक या आधा और टॉपिक बचेगा और हमारी लिंक लिस्ट कवर हो जाएगी। उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे सर्चिंग एंड सॉर्टिंग, उसके अप्रॉक्स तीन चार वीडियो होंगे और वो भी टॉपिक आपका खत्म हो जाएगा। तो DSA आपकी मैं अप्रॉक्स एक महीने के अंदर अभी कवर अप करा दूंगा, तो तब तक के लिए ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करेंगे अपन, अच्छे से सीखेंगे, इसलिए थोड़ा धीरज के साथ सीखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं होती क्या है। सबसे पहले एक लिंक लिस्ट बनाते हैं। ये मान लिया आपका पहली नोड हो गई, इसके बाद आपकी ये मान लिया दूसरी नोड है कोई थ्री, इसके बाद ये आपकी थर्ड नोड है जिसके अंदर वैल्यू पड़ी है नाइन, यहाँ से ले लिए अपन सेवन और सेवन के आगे एक ले लिए सिक्स, ठीक। ये कोई हमारी गिवन लिंक लिस्ट है, ठीक, ये ठीक। अब ये हमारी देखिए, ये हमारी क्या हो गई, ये गिवन लिंक लिस्ट है। अब देखो INSERTING बेसिकली होती क्या है। INSERTING ये है आपको किसी गिवन पर्टिकुलर पोजीशन पे अगर वैल्यू को इंसर्ट करना हो तो उसे कहते हैं बेसिकली INSERTING, ठीक। मतलब कि जैसे आपको मान लीजिए यहाँ पे क्या करना है, एक नई नोड बनाना है और नई नोड में वैल्यू इंसर्ट करना है फाइव, और फाइव के आगे ये आपका इसको पॉइंट करे, तो ये कैसे कर रहे होंगे बेसिकली, यही हम लोग आज के वीडियो में समझने वाले हैं। अब देखो यहाँ पे टोटल दो कंडीशन बनेगी। सबसे पहले तो इसको हटा देते हैं, इसका भी कोई काम है नहीं। देखो यहाँ पे दो कंडीशन है। सबसे पहली कंडीशन क्या है आपकी, INSERTING बिफोर फर्स्ट नोड, ठीक, लिख लेते हैं साथ में ही INSERTING बिफोर फर्स्ट नोड, ठीक। दूसरी जो कंडीशन है वो बेसिकली क्या है, दूसरी कंडीशन है आपकी किसी स्पेसिफिक पोजीशन पे अगर आपको इंसर्ट करना हो, INSERTING आफ्टर, ये कह सकते हैं फर्स्ट नोड या फिर किसी स्पेसिफिक पोजीशन, ठीक, आफ्टर फर्स्ट नोड या फिर कोई गिवन पोजीशन है, अगर हमें उस पे इंसर्ट करना है तो वो हम लोग कैसे कर रहे होंगे, ये दो हमारी कंडीशन बनती है। तो आज के वीडियो में हम लोग पहली कंडीशन बेसिकली कवर अप करेंगे कि INSERTING बिफोर फर्स्ट नोड कैसे हम लोग परफॉर्म करते हैं, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं इसको कैसे हम लोगों को करना है। तो सबसे पहले ये लिंक लिस्ट को यहाँ से कट करते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पे लगाते हैं चल के। Just give me one minute. इसको यहाँ से मैंने कट किया, और इसको कर देंगे ऐड टू न्यू पेज, ठीक है। इसको यहाँ से लाए और ओके, ठीक है। तो ये हमारी कोई गिवन लिंक लिस्ट है, ठीक। अब इसमें हमको INSERTING कहाँ पे करनी है, आज का जो हमारा टॉपिक है उसके अंदर हमको INSERTING मान लिया करनी है यहाँ पे फाइव, ठीक। फाइव हमें यहाँ पे इंसर्ट करना है और ये हमारी लिंक लिस्ट का जो पहला एलिमेंट है उसके पहले इंसर्ट करना है। तो ये हम लोग कैसे कर रहे होंगे इसको देखते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, देखो इसकी इंडेक्सिंग कर लेते हैं, ठीक। अभी इसका कोई काम नहीं है तो इसको हटा लेते हैं, just give me one minute, इसको हटाते हैं, ठीक है। तो देखो करेंगे कैसे, करेंगे हम ये, सबसे पहले इसकी इंडेक्सिंग करते हैं। ये वन है आपकी index one, index two, index three, index four, index five, ठीक। तो ये हमारी टोटल इंडेक्सिंग हो गई। अब हमको क्या करना है, इंडेक्स जीरो पे, जो इंडेक्स जीरो यहां पे ही हमें इंसर्ट करना है फाइव को, और फाइव को ऐसे पॉइंट करा देना है इंडेक्स वन के एलिमेंट को, ठीक। तो ये कैसे कर रहे होंगे, देखो इसकी पोजीशन क्या है, इसको करने का एक तरीका है। देखो सबसे पहले तो आप क्या करो, एक टेम्परेरी नोड क्रिएट करो टी नाम से, ठीक। ये आपने एक टेम्परेरी नोड क्रिएट कर ली, ठीक। ये हो गई आपकी टेम्परेरी नोड। अब टेम्परेरी नोड में क्या करना है, सबसे पहले तो एक डेटा डालना है। तो टी का डेटा इंसर्ट कर दिया मान लिया हमने फाइव। उसके बाद क्या करना है, सिंपली आपको टी का जो नेक्स्ट है, इसका जो नेक्स्ट है टी का नेक्स्ट, उसको पॉइंट करा देना है पहले एलिमेंट को, यानी फर्स्ट को, ठीक। ये किए और उसके बाद first is equal to T कर देना है। बस इतना सा काम है, इतना कर लेंगे आपका जो पहली एलिमेंट, जो पहला एलिमेंट है उसके पहले वैल्यू इंसर्ट हो जाएगी। तो ये करेंगे कैसे ये देखते हैं, सिंपल सा। इसको यहां से इरेज करते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। गिव मी वन मिनट, तो थोड़ा साइज बड़ा करते हैं, ओके, ठीक। तो देखो करना कैसे है, सबसे पहले तो हमको क्या करना है, स्टेप लिख लेते हैं इसके। सबसे पहले create a node with the help of pointer, ठीक। दूसरी चीज क्या करनी, मैंने अभी बताया कि आपको वैल्यू असाइन करनी है, उसमें डेटा कौन सा पड़ा है। तो मान लिया जो डेटा असाइन है वही आपको कर दीजिए, इनिशियलाइज इंसर्ट डेटा, ठीक, इंसर्ट डेटा, दूसरा काम हो गया। अब क्या करना है, इसको आपको फर्स्ट नोड बनाना है। Now this node became first node, क्योंकि अभी अब मैंने आपको क्या बताया था कि अब ये आपकी फर्स्ट नोड नहीं रही, फर्स्ट नोड क्या हो जाएगी एक्चुअली, ये वाली हो जाएगी, this node became first node. क्योंकि देखो फर्स्ट नोड क्या होती है हमारी, जिसके पहले कोई वैल्यू आपकी प्रेजेंट नहीं है लिंक लिस्ट में, तो इसके पहले जब प्रेजेंट हो गई तो फर्स्ट नोड कौन सी हो गई, इसकी प्रीवियस वाली हो गई, ठीक। ऐसे ही करते हैं। अब अगला नेक्स्ट स्टेप इसका क्या हो जाएगा, अगला हो जाएगा new born node point Node point on first node. तो ये वाला क्या है, ये बेसिकली फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा है, यही हमने लिख लिया पॉइंटर के अंदर। अब क्या करना है उसके बाद कि ये जो वैल्यू है इसको आपने इंसर्ट कर लिया, ठीक। तो ये हो गया आपका इसके टोटल, ये ऐसी प्रोसेस है जिसके थ्रू करते हैं। अब इसका देख लेते हैं कोड क्या होगा, कोड भी साथ में समझ लेते हैं क्योंकि कोड समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि नहीं तो आप फिर लिख नहीं पाएंगे। तो देखो करना कुछ नहीं होगा, सिंपल सा एक नोड स्टार टी नाम से आपने अभी मैंने बताया टेम्परेरी पॉइंटर बनाना है और उसमें कर देना है न्यू नोड। न्यू आपका क्या है बेसिकली, ये कीवर्ड है, ठीक है, जिसके थ्रू आप लोग एक टेम्परेरी पॉइंटर बनाते हैं। इसके बाद क्या करना है, सिंपली टी का जो डेटा है, मान लिया वो कुछ डेटा है आपका एक्स, मान लिया आपका जो फाइव है वो आप यहाँ पे एक्स की जगह लिख लीजिएगा। उसके बाद क्या है, टी का जो नेक्स्ट है वो पॉइंट कर जाना चाहिए किस पे, अभी तक ये आपकी फर्स्ट नोड थी तो टी का नेक्स्ट आपका किसके इक्वल हो जाए, फर्स्ट के इक्वल। और फिर फर्स्ट इक्वल टू क्या हो जाना चाहिए, फर्स्ट आपका किसके इक्वल हो जाएगा, टी के इक्वल, वही हमने लिखा। तो ये टोटल इतने स्टेप हैं जिसके थ्रू बेसिकली अब आपका क्या हो जाएगा, लिंक लिस्ट में आप लोग उसके जो पहला एलिमेंट था उसके पहले ऐसे वैल्यू इंसर्ट कर सकते हैं। तो ये आपका बेसिक फंडा था जिसके थ्रू आपने ये लिंक लिस्ट के अंदर इंसर्शन परफॉर्म कर लिया पहले एलिमेंट के पहले। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे किसी स्पेसिफिक पोजीशन पे कैसे करते हैं वैल्यू को इंसर्ट। तो तब तक के लिए आप लोग देखते रहिए, सीखते रहिए, एक्सप्लोर करते रहिए। Thank you so much guys, have a nice day.